नासिक से आरंबकिया, गुरु आयूर गए, श्री रंगम गए, रामेश्वरम गए, इन सारे स्थानों पर जाकर के वहां के परमानों को लेकर के और पूरी भारत माता के हर कोनों में जाकर के मानों वे निमंतन दे रहेते कि आईए दिव्य आत्माओं, अयोध्या पधारिये और हमारे राट को महान बनाने के लिए आशिरबाद दीजिए, हमने के वल कहता, तीन दिनों तक आपको भूमी शयन करना चाहिए, ग्यारह दिनों से आप भूमी शयन कर रहे हैं, इस कड़कडाती थंड में इस पकार का शयन करना, मित्रों, ब्रह्माजी ने सुट्टि को निर्मान किया, उस समय उन्होंने एक शब्द को सुना था, भारत के संस्कृति का सबसे मूल शब्द है, तप तप इती, हमारे पूज गुरुदेव के गुरुदेव परमगुरुद कहा करते थे कांची के परमाचार जी महराज, तपस्चर, मैं जब भी उसे मिलता था, वे कहते थे तपस्चर, आज तपकी कमी हो गई है, और उस तपको हमने साकार आप में देखा, मुझे इस परमपरा को देखते हुए केबल एक राजा याद आता है, जिसमें ये सब कुछ था, और उस राजा का नाम, चत्रपती शिवाजी महराज, चत्रपती शिवाजी महराज, मित्रों लोगों को पता नहीं है शायर, बेस वायम जब, मलिक आरजुन के दर्शन के लिए श्री शैलम के उपर गए, तीन दिन का अपवास किया, तीन दिन शिवा मंदिर में रहे, और महराज ने कहा कि मुझे राज्य नहीं करना है, मुझे सन्यास लेना है, मैं शिवजी कि आराजना के लिए जन्मा हूँ, मुझे सन्यास लेना है, मुझे वापिस मत ले जाईए, इतिहास का वो बड़ा विलक्षन प्रसंगा है, उस प्रसंगा में उनके सारे जेट मंत्रियों ने उनको समझाया, और लवटा करके लाया, कि यह भी आपका कार ये भगवत सेवा ही है, आज हम लोगों को उसी प्रकार के एक महा पुरुष ऐसे प्राप्त हुए है, जिसको भगवती जगदम्बाने स्वयम हिमाले से लौटा करके बेड़ दिया कि जाओ भारत माता की सेवा करो, तुम्हें भारत माता की सेवा करनी है, मैं अपने को कभी सद्धा रखने के बारे में भावक नहीं पाता हूँ, लेकिन कुछ स्थान ऐसे होते हैं, जहांपर आदर के साथ अपना मस्तक अपने आप जुग जाता है, ऐसा एक स्थान हम लोगों को उच्च पदस्तित राजर्शी ने जब दिखाया, तो मुझे सत्रपति श्वाजी महाराज के गुरु समर्थ रामदा स्वामी महाराज की याद आ गई, उन्हेंने श्वाजी का वर्णन कीया, निश्चयाचा महा मेरू, बहुत जनासी आधारू, अकंड-स्तिता निर्धारू, श्रीमंत योगी, श्रीमंत योगी, हम लोगो उनकी अनुमती लेकर के और उनके आशिरवाद लेकर के उनका यतप पूर्ण करने के लिए उसकी सांगता के लिए उनको चरणामृत दिया जा रहा है आप सब की सहमती हो तो आप सब लोग ओंकार का घोश करके मुझे सहमती दें